दोस्तों बहुत दिन के बाद आज मैं अपने यूटूब चैनल के कमेंट्स को चेक कर रहा था और उसमें बहुत इंट्रेस्टिंग फैक्ट निकलके सामने आई है जिसको आज मैं आपसे जिक्र करना चाहता हूँ, आप सभी को बताना चाहता हूँ हमारे कमेंट में बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन ये था कि आज के समय में सबसे जल्दी गुरूत पाने वाला कौन सा बिजनस है और मैं किस तरीके से किस बिजनस किस टेक्निक के तरहू पैसा जनरेट करता हूँ तो आज मैं उस सिक्रेक को इस वीडियो के अंदर रिवेल करने वाला हूँ और साती में आपको ये भी बताने वाला हूँ कि आज के समय में आज के दौर में टाइम के हिसाब से कौन सा बिजनस सबसे बहतर प्रॉफिट जेनरेट करवा सकता है अगर आप भी जानना चाहते है है तो इस वीडियो को देखते रहेगा क्योंकि इस वीडियो में मैं तीन ट्रेडिशनल बिजनस के बारे में बात करूंगा जो टेकनलोजिकल बिजनस होगी और इसके बाद जो एक बिजनस में लास्ट में बताऊंगा वो सबसे अच्छा बिजनस होगा किस मैटर में होगा इस तरह से होगा उसके बारे में विज्जिक्र करूंगा इसमेंश कोई भी बिजनस ऐसा हो सकता है जो आपके लिए इजी तरीके से कम इंवेस्टमेंट के अंदर सुरू कर सकते हैं और साथ ही साथ आप यहां पर एक चेज और देख सकते हैं कि यह जो बिजनस है उसका इंव देखते रिये और आज हम बात करेंगे चार ऐसे बिजनस के बारे में जो आपको मिलिनायर बना सकता है तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे नाम है आनद आप देख रहे हैं स्टार्टप अथार्डी यूडूप चैनल और आज मैं बात करूँगा इसी तरह के बिजनस मॉडल के बारे में सबसे पहले जिक्र करते हैं इंटरनेट यूजर की क्योंकि जब भी हम बात करते हैं किसी बिजनस की तो कहीं न कहीं आज के समय में इंटरनेट का जो एक्सपेंशन है वो एक इतना मोड पर जा चुका है ए कैसे मोड तक जा चुका है कैसे मोहाने तक जा चुका है जिसको कोई भी बंदा इग्नोर नहीं कर सकता इंटरनेट की बात करें तो वोड का तीसरा सबसे बड़ा इंटरनेट यूजर है और अगर बात करें कोमर्शियल एप्स या इस्तमाल करने के इन बिजनसेस को तो मैं बता दो दोस्तों कि आने वाले दो साल के अंदर e-commerce industry में इंडिया जो है वोर्ड की दूसरी सबसे बड़ी वाइंग capacity वाली देश बनने जा रही है अब कमाल की बात है यहां पर दोस्तों कि आखिर हमें इसको इस डेटा का अस्तमाल कैसे करना चाहिए तो सबसे पहले बिजनस की मैं शुरुआत करता हूँ और यह बिजनस है e-commerce business आज के समय में बहुत सारे लोग कहते हैं कि e-commerce में Amazon है e-commerce में Flipkart है e-commerce में Snapdler बहुत सारी कंपनिया है जो चलती है कुछ कंपनिया बंद हो गई तो क्या e-commerce business हमारे लिए profitable हो सकता है जिहां दोस्तों यह बहुत ही ज्यादा profitable हो सकता है क्योंकि आज के समय में internet की medium एक ऐसी medium है जहां पर आप double rate से triple rate में भी अपने समान को बेच सकते हैं और लोग बड़े आराम से बड़े आसानी से खरीद भी सकते हैं और यह platform हर जगा होता है अब आप बोल रहे होंगे कि इसमें तो बहुत offer लगता है बहुत offer देना पड़ता है ऐसा नहीं है आप जो है बिना offer के भी समान को बेच सकते हैं बलकि आपको जो है बेचनी का तरीका बेचनी का जो trick से वो समझ में आना बात करते हैं platform की कि कौन सा platform आपके लिए सबसे बहतर होगा दोस्तो platform में आजकल के time में mobile devices जो है सबसे ज़्यादा implement होती है यूज होती है अगर आप किसी business की शुरुआत करते हैं तो आपका जो app है या आपका जो mobile version है या जो है आपकी website है वो इस तरह से होगी होनी अच्छी जनरेट हो सकती है साथी साथ अगर बात करें investment की इस business के अंदर तो आप जो है कम से कम 20,000 रुपए से ही सुच्कुरो इस बिजनस की शुरुआत कर सकते हैं और profit रहे आप अच्छी खासी कमा सकते हैं मैं लगतार वीडियो बना रहा हूँ जिसमें मैं बता रहा और आप हमारे चैनल पर जाकर के पीछे की वीडियो में देख सकते हैं अब मैं आपको बताता हूँ कि आखिर आज के समय मैं इस business को क्यों प्रपोच कर रहा हूं क्यों सपोर्ट कर रहा हूं और नंबर बन पोजिशन पे इस business को क्यों रख रहा हूं दोस्तों 2020 के अंदर 2020 क ये जो है 200 मिलियन डॉलर का business वो होने वाला है इंडिया के अंदर यानि कि जो आपका अभी ratio चल रहा है इसमें आप ये समझे लो 10-10 बिलियन डॉलर से जादे का हर साल increment होने वाला है और opportunity ऐसी है कि हर कोई online platform से ही अपने समान को अपने product को खरीदने में ज्यादा interest रखता ह तो इस तरीके से ये business मेरे हिसाब से आपके लिए सबसे ज़्यादा super profitable सावित हो सकता है अब बात करते हैं दूसरे business की दूसरे business है education sector की अगर आपको कोई भी चीज पढ़ाने की कला आती है या कोशी भी subject में आप जो है बहतर perform कर सकते हैं या बहतर चीज़ों को औरों से ज आज internet पर आप देख रहे होंगे कि बहुत सारे लोग जो है वो courses बेच रहे हैं जो 299, 399, 499 के courses होते हैं लेकिन दोस्तों कमाल की बात यहां पर यह है कि आपको बार बार नहीं पढ़ाना पड़ता है आपको एक बारी courses design करने होती है एक बारी courses की videos बनाने पड़ते हैं और आपको इन ही courses को बार बार sell करना होता है इसका ताजा example मैं बता दो दोस्तों तो Bezos.com इसका ताजा example है बहुत कम समय में बहुत बड़ी investment के साथ बहुत बड़ी business model जो है इसका बन चुका है अगर आप भी digital entrepreneurship के तरफ move कर रहे हैं और digital entrepreneurship में अगर आप जाना चाहते हैं तो education sector आपके लिए मिल का पथर सावित हो सकता है अब बात कर लेते हैं कि इसमें investment कितना generate होने वाला है तो दोस्तों investment की बात करें तो यहाँ पर बहुत ज्यादा investment नहीं है अगर आप 5,000 से 10,000 के अंदर भी इस business का चाहें तो आप जो है start कर सकते हैं expand कर सकते हैं और यहां से अच business model इसलिए grow नहीं करते हैं दोस्तों क्योंकि उनमें अच्छे consultant नहीं होते हैं उनमें अच्छा तरीके से किस तरीके से business को boost करना चाहिए scale up करना चाहिए वो जो है उनको जादा तरीके से जनकारी नहीं होती है और business देरे देरे डाउन होने लगता है ऐसे में अगर आप consultancy सर्विस स्टार्ट करते हैं तो आपका बंदा दूसरी की companies में जाकर कि उनको consultancy देगा उनको help करेगा कि उनके business को जल्दी quickly किस तरीके से grow help किया जा सकता है और इस तरह कि आप consultancy open करके अच्छे खासी पैसे कमा सकते हैं सबसे बड़ी बात है यहां पर दोस्तों कि यह जो model है यह हर जगर implemented है चाहे वो MNC company हो या non MNC company हो छोटा बेवसाई हो या बड़ा बेवसाई हो हर किसी को consultancy की जरूरत पड़ती है आज हमा यह कैसे मैं आज आपसे कहता हूं कि यह business भी काफी super profitable है आज के technology के यूग में अब बात करते हैं सबसे धमाकेदार business की अब बात करते हैं कैसे business की जो सच में आपके जिंदगी को बदल सकता है और वो business है दोस्तों direct selling अगर आप समझते होंगे कि direct selling बहुत गंदा business है network marketing आपको sell करने की capacity आनी चाहिए इस business में भी आपको जो है team build करने की capacity आनी चाहिए यह दो काम किसी बिजनस में अगर आप नहीं करोगे तो वो business भी नहीं चलेगा वो business भी fail हो जाएगा लेकिन अगर आपको इसका experience है तो आप जो है इसको build कर सकते हैं किसी भी startup की बात करते है जब भी वो startup की शुरुआत करता है दोस्तों तो वहाँ पर सबसे पहले बंदा जो है idea को लेकर के आता है उस idea को implement करने के लिए वो team hire करता है team hire करने के बाद वो team उसके लिए काम करती है और उसके बदले में वो payment पाती है लेकर direct selling industry है कैसी industry है जहाँ पर आपको अपने team को जरूर hire करना होगा लेकिन यह team आपके लिए नहीं काम करेगी अपने लिए काम करेगी और जब कोई बंदा अपने लिए काम करता है तो profit सबसे ज़्यादा वहाँ होता है इसके भी बहुत सारे logic हैं बहुत सारे ways हैं जिसको आपको जाना समझना बहुत जरूरी होता है और दोस्तो हमारी कमपनी डिजिटल एंटरपर्णियोस के जरीए कुछ प्रोग्राम को लेकर करके आ रही है जिस प्रोग्राम के अंदर आप इंट्रॉल कर सकते हैं मातर 299 रुपे में हम जो है आपको सिखाएंगे कि e-commerce बिजनस को किस तरीके से boost किया जा सकता है किस तरीके स आप जो है e-commerce प्लाटफॉर्म का इस्तमाल करके एक अच्छे बिजनस अपर्चुनिटी को ग्राब आउन कर सकते हैं अच्छे बिजनस अपर्चुनिटी के साथ कांटिनियू कर सकते हैं तो दोस्तों आपको ये बिजनस वीडियो कैसा लगा अगर आपको बिजनस वीडिय करने के लिए जय भारत